सो हेलो दोस्तों, welcome to Woken Creation, welcome to IoT basic course. और आज हम लोग बात करने वाले हैं Arduino के बारे में। इसके साथ ही साथ Arduino से जुड़े कुछ क्वेश्चंस लाइक Arduino क्या होता है, Arduino का हम लोग कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं, क्या Arduino ही IoT है, IoT में Arduino का कितना यूज है, और साथ ही साथ Arduino से जुड़े और भी क्वेश्चंस जैसे कि Arduino क्या होता है, Arduino कितने प्रकार का होता है, और भी बहुत कुछ। तो अगर आपके किसी दोस्त को भी Arduino में इंटरेस्ट है और उसने अभी तक IOT basic course में ज्वाइन नहीं किया है तो उससे आप प्लीज़ अभी ज्वाइन करा दीजिए और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करिए, Arduino के बारे में अवेयरनेस फैलाने में हमारी हेल्प करिए। और अगर आपने IOT basic course में अभी तक इनरोल नहीं किया है तो प्लीज़ अभी व्हाट्सएप ग्रुप में जा कर के इनरोल कर लें। ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So let's start this video. So what is Arduino? Arduino क्या होता है? Arduino is an open source electronic platform based on easy to use hardware and software. मतलब Arduino एक ओपन सोर्स इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म है जो मेनली बेस्ड होता है ईजी टू यूज हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के तौर पे। इसके साथ ही साथ Arduino बोर्ड्स की सबसे बड़ी खासियत होती है कि वो एबल होता है सेंसर से इनपुट लेने का और उसको एक आउटपुट में बदलने का। अगर हम लोग और अच्छे से एक्सप्लेन करें तो लाइट ऑन अ सेंसर को ये एज एन इनपुट लेगा और turning on an LED as an output लेगा। इसके साथ ही साथ आपको करना क्या होता है, बस आपको Arduino बोर्ड में केवल बताना होता है कि उसे क्या करना है through an instruction set that is also known as Arduino programming. मतलब Arduino programming में आप इंस्ट्रक्शन सेट में केवल आपको Arduino बताना होता है कि आपको उसको क्या करना है और वो ऑटोमेटिकली वो काम कर देता है। So next thing is history of Arduino. Arduino के बारे में थोड़ा जानते हैं हम लोग कि Arduino कब स्टार्ट हुआ। तो सबसे पहले Arduino का एक तरीके से सृजन समझ लीजिए कि Arduino सबसे पहले बना था इंटरेक्शन डिज़ाइन इंस्टीट्यूट इटली में, that is Ivrea interaction design institute Italy. और वहाँ पे इस बोर्ड को मेनली इसलिए डेवलप किया गया था क्योंकि वहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स थे जिनका अच्छा इलेक्ट्रॉनिक और प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड नहीं था, लेकिन अगर उन्हें कोई भी अपने प्रोजेक्ट को डेवलप करना है तो उनको थोड़ा बहुत काम करना होता था। तो बेसिक प्रोटोटाइपिंग के लिए Arduino को बनाया गया। लेकिन धीरे-धीरे करके इसने एक बहुत बड़ी कम्युनिटी हासिल कर ली। धीरे-धीरे करके लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगे, तो Arduino ने इसको एज एन अपॉर्चुनिटी लिया और उन्होंने आने वाले चेंजिंग जो चीज़ें हो रही थी उसके हिसाब से, जो नीड्स थी, जो चैलेंजेस थे, उनके हिसाब से अपने बोर्ड को अडाप्ट करते गए। और आज कुछ सालों के बाद ही Arduino हज़ारों प्रोजेक्ट का ब्रेन है। साथ ही साथ अगर आप Arduino के प्रोजेक्ट्स में जाएं तो एकदम एवरीडे लाइफ के project like blinking and LED जो एक हर बेसिक बच्चे को सीखना होता है, वहाँ से लेकर के बड़े बड़े साइंटिफिक इक्विपमेंट इक्विपमेंट जैसे कि आपका थ्री डी प्रिंटर, इन सब में भी आज Arduino का यूज हो रहा है। इवन देन बहुत बड़े बड़े प्रोग्राम्स में, IoT के बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में आज Arduino का यूज हो रहा है। सोचिए, उसकी शुरुआत केवल ऐसे लोगों के लिए की गई थी जो जिनको इलेक्ट्रॉनिक और प्रोग्रामिंग का बहुत कम नॉलेज होता था और उनको मेनली अपने डिज़ाइन का प्रोटोटाइप बनाना था। सो Arduino ने आज अपने आप को यहाँ तक पहुँचा लिया है। अब हम लोग जानेंगे Arduino के कुछ टाइप्स और देखेंगे Arduino कितने प्रकार के होते हैं। सो, इस इमेज में मैंने सारे Arduino बोर्ड्स को नहीं रखा है, कुछ Arduino बोर्ड्स मेनली जिनका सबसे ज़्यादा यूज करते हैं हम लोग, उसको हम लोगों ने फीचर किया है। तो अगर हम लोग साइज के हिसाब से देखें तो सबसे नीचे आपको मिल जाएगा Arduino मेगा बोर्ड, जो सबसे बड़ा बोर्ड भी होता है। Arduino का सबसे बड़ा बोर्ड Arduino मेगा ए डी के है। इसमें 40 पिन होती हैं और इसकी प्रोसेसिंग पावर बाकी सभी बोर्ड से अप्रॉक्सीमेट 20% ज़्यादा होती है। इसकी क्लॉक फ्रिक्वेंसी 2% ज़्यादा होती है बाकियों से। और अगर आप कंपेयर करें बाकी सारे Arduino बोर्ड्स के तो इसका यूज सबसे ज़्यादा बड़े एप्लीकेशंस में होता है, जैसे आपको कोई थ्री डी प्रिंटर बनाना है, कोई सी एन सी प्लॉटर बनाना है या कोई डिजाइनिंग टूल करना है। साथ ही साथ साइज में सेकंड नंबर पे आता है Arduino Uno. ये मोस्ट वाइडली यूजेबल Arduino है। इसका यूज हम लोग, अगर आप किसी भी IOT basic project को देख रहे हैं तो उसमें 60% चांसेस हैं कि वो Arduino Uno पे बना होगा। हर किसी को जिसको Arduino शुरू करना है, पढ़ाई कर रहा है, अभी शुरू कर रहा है, Arduino के बारे में जानना है, आप सबसे मैं केवल यही रिकमेंड करूंगा कि आप Arduino Uno ही लें, क्योंकि 90% Arduino के प्रोजेक्ट्स आपको Arduino Uno पे ही मिलेंगे। इसके बाद साइज में थर्ड नंबर पे आता है आपका Arduino U1। ये एक्चुअली Arduino Uno का ही अपडेटेड वर्जन है। इसमें इनबिल्ट ईथरनेट फीचर और साथ ही साथ इनबिल्ट वाईफाई फीचर होता है। इसमें प्रोग्रामिंग करने के लिए आपको टाइप बी पोर्ट की ज़रूरत नहीं होती है, जो बाकी सभी Arduino में चाहिए होता है। इसमें आप प्रोग्रामिंग अपने फ़ोन के नॉर्मल डाटा केबल से कर सकते हैं, माइक्रो यूएसबी पोर्ट के थ्रू। इसके बाद में थर्ड नंबर पे साइज में आता है Arduino नैनो। Arduino नैनो एक most widely usable board, second most widely usable board है। इसका यूज ज़्यादातर वियरेबल्स और छोटे प्रोजेक्ट्स बनाने में होता है। कुछ प्रोजेक्ट जिनका साइज छोटा है पर प्रोसेसिंग पावर उन्हें Arduino Uno जितनी ही चाहिए या Arduino मेगा जितनी ही चाहिए, ऐसे टाइम पे हम लोग Arduino नैनो का यूज़ करते हैं। आपको कोई वायरलेस प्रोजेक्ट बनाना है, लाइक कोई वायरलेस कंट्रोल बॉट बनाना है या गेस्चर कंट्रोल बॉट बनाना है, गेस्चर से आपको किसी चीज़ को कंट्रोल करना है, तो आपको एक वियरेबल्स के तौर पे आप उसमें नैनो का यूज़ करेंगे और बड़े प्रोजेक्ट्स में भी नैनो का यूज होता है। इसके बाद साइज में थर्ड नंबर पे आता है Arduino माइक्रो।
Arduino माइक्रो एक बहुत ही अच्छा बोर्ड है और वो नैनो का ही एडवांस फॉर्म है। इसके साथ ही साथ इसमें प्रोसेसिंग पावर Arduino नैनो से दो परसेंट ज़्यादा होती है, इसकी रैम छः परसेंट ज़्यादा होती है और फ्लैश मेमोरी बारह परसेंट ज़्यादा होती है। इसके बाद में थर्ड नंबर पे आते हैं Arduino Pro Mini and Arduino Pro Micro. इन दोनों में ही एटमेगा आईसी का एडवांस फॉर्म एटमेगा फोर नाइन टू जीरो लगा होता है, जिस जो इनको इनकी ऑपरेटिंग फ्रिक्वेंसी, क्लॉक फ्रिक्वेंसी को 16 मेगाहर्ट्ज़ से बढ़ा करके 20 मेगाहर्ट्ज़ कर देता है। साथ ही साथ इसमें लगी हुई फ्लैश मेमोरी इसको और आगे बढ़ाती है और इनको और एडवांस फॉर्म में यूज होने में मजबूर कर देती है आपको। साथ ही साथ इनके सबसे ज़्यादा कैचिंग पावर है इनका साइज। ये इतने छोटे होते हैं कि आप इन्हें इवन then वियरेबल्स में यूज कर सकते हैं। आपको एक स्मार्ट वॉच बनानी है, आप उसमें Arduino प्रो मिनी या Arduino प्रो माइक्रो का यूज कर सकते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं जो मोस्ट वाइडली बोर्ड है और जिसका हम लोग खुद इस्तेमाल करेंगे Arduino IoT project में, that is Arduino Uno. तो Arduino Uno micro controller four nine eight mega three twenty eight I C के लाइट में चलता है। मेनली इसका एज अ प्रोसेसर हम लोग इसमें एट मेगा थ्री ट्वेंटी एट आई सी का यूज़ करते हैं। और इसमें ऊनो का मीनिंग क्या है, जैसा मैंने आपसे शुरू से बोला, ऊनो को इटालियन में वन इसका मीनिंग होता है। और मेनली इसमें जो ऊनो नेम है वो ये दिखाता है कि ये Arduino वन पॉइंट ओ जो पहला Arduino बना था उसकी फोर्थ जनरेशन है। अब हम लोग थोड़े से फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं Arduino Uno के। तो सबसे पहले इसमें micro controller ATmega three twenty eight, operating voltage होता है इसका पाँच वोल्ट। इसमें इनपुट वोल्टेज आप सात से बारह वोल्ट बैटरी पोर्ट के थ्रू दे सकते हैं। साथ ही साथ इसके डिजिटल इनपुट आउटपुट पिन्स होती हैं इसमें चौदह, जिनमें से छः मेनली पी डब्ल्यू एम आउटपुट के लिए यूज करी जाती हैं। दैट मीन्स अगर आपको सर्वो अटैच करनी है तो इन छः पिन में आप कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें एनालॉग इनपुट पिन होती हैं छः। इसमें आपको डिजिटल करंट चालीस मिली एम्पियर की ये आपको प्रोवाइड भी कर सकता है और ले सकता है। साथ ही साथ इसमें मैक्सिमम डीसी करंट आप, sorry for background noises, so इसके लिए आपको डीसी करंट 40 मिली एम्पियर की चलेगी और साथ ही साथ इसमें मैक्सिमम डीसी करंट ये 50 मिली एम्पियर की बियर कर सकता है, उसके बाद ये शॉर्ट हो सकता है। इसके बाद में इसकी फ्लैश मेमोरी 32 किलोबाइट की होती है, इसमें स्टैटिक रैम 2 किलोबाइट की होती है, इलेक्ट्रिकल इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम इसकी 1 किलोबाइट की होती है और इसका प्रोसेसर 16 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड होता है, जो इसको बहुत अच्छी प्रोसेसिंग पावर प्रोवाइड करता है।
अब हम लोग देख लेते हैं कुछ कंपोनेंट फंक्शंस और पिन डिस्क्रिप्शन ऑफ Arduino. इसमें आपको दिख रहा होगा सबसे पहले कॉर्नर में एक यूएसबी प्लग। इसका यूज मेनली हम लोग Arduino को प्रोग्राम करने के लिए करते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक्सटर्नल पावर सप्लाई का आपको एक पोर्ट मिल रहा होगा, जिसके थ्रू हम लोग इसमें पावर सप्लाई देते हैं। एनालॉग रेफरेंस पिन का यूज मेनली हम लोग बड़े प्रोजेक्ट्स में एनालॉग रेफरेंस के लिए करते हैं। इसके बाद आपको एनालॉग रेफरेंस के बगल में एक डिजिटल ग्राउंड पिन मिल जाएगा, जिसका यूज अगर हम लोग डिजिटल इनपुट आउटपुट पिन में कोई भी चीज़ लगा रहे हैं उसको एज अ ग्राउंड यूज कर सकते हैं। इवन देन Arduino में एक ये भी फीचर होता है कि आप इसके अलावा जो नीचे दो ग्राउंड पिन होती हैं आप उनमें भी ग्राउंड ले सकते हैं। इसके बाद इसमें digital input output pin pin number two से लेकर पिन नंबर थर्टीन तक होती है, जिनमें से छः P W M output pin होती हैं। सबसे लास्ट में नीचे <clears throat> आपको दो पिन मिलेंगी, serial output that is transmission pin and also serial input that is R X pin. इसका यूज हम लोग वाईफाई मॉड्यूल या किसी भी तरीके की वायरलेस कम्युनिकेशन में करते हैं। इसके बाद आपको नीचे यहाँ पे छः in circuit serial programmer pin मिल जाएंगी। मैं आपको बता दूं इसका मेनली यूज हम लोग वहाँ पे करते हैं कि अगर हम लोग चाहते हैं कि हम लोग कंप्यूटर में आपके पास Arduino केबल नहीं है और आप चाहते हैं कि डायरेक्टली Arduino में हम प्रोग्राम कर लें, तो उसके लिए आपको इन सर्किट सीरियल प्रोग्रामर का भी आप यूज कर सकते हैं। इसका मेनली यूज हम लोग बड़े प्रोजेक्ट्स और मशीन लर्निंग प्रोजेक्ट्स में करते हैं। साथ ही साथ इसमें आपको एक रीसेट बटन दिख रहा होगा। इसका मेन यूज ये है कि अगर आप ह्यूम आपका कोई प्रोग्राम है जो ऑलरेडी चल रहा है और आप चाहते हैं वो प्रोग्राम तुरंत रीस्टार्ट हो जाए, तो आप रीसेट बटन दबा करके उस प्रोग्राम को फिर से रीस्टार्ट कर सकते हैं। इसमें सबसे बड़ा पार्ट आपको एक ब्लैक कलर की आईसी दिखेगी, ये इसका पूरा ब्रेन होता है। None other than it's ATmega three twenty eight micro controller IC. और इसका मेन ब्रेन यही होता है। जिस तरीके से आपके कंप्यूटर में आपका ब्रेन I three, I seven या कोई भी जो भी आपका प्रोसेसर है वो होता है, आपके मोबाइल का सबसे बड़ा ब्रेन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ प्रोसेसर होता है, उसी तरीके से Arduino की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ATmega three twenty eight micro controller होता है। नीचे आपको सबसे पहले एक रीसेट पिन मिलेगी, इसका use mainly in program reset के लिए किया जाता है। इसके बाद आपको 3.3 वोल्ट, 5 वोल्ट और ग्राउंड पिन्स मिलेंगी, इनका यूज सप्लाई के लिए करते हैं। इसके बाद आपको एक वी इनपुट पिन मिलेगी। बहुत सारे लोग इसका यूज Arduino को पावर करने के लिए करते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा इसका यूज ना करें, क्योंकि अगर 40 मिली एम्पियर से करंट ज़्यादा हुई तो ये Arduino शॉर्ट हो जाएगा और आपका प्रोजेक्ट ख़राब हो सकता है। साथ ही साथ आपको सबसे नीचे छः एनालॉग पिन मिल जाएंगी, इनका यूज हम लोग सेंसर्स के डाटा को रीड करने के लिए करते हैं। तो ये था Arduino Uno के बारे में। अब हम लोग कुछ इसके एप्लीकेशंस भी देख लेते हैं। तो Arduino Uno जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, DIY project prototyping, इसके लिए तो ये बना ही था।
इसके अलावा कोई आपको प्रोजेक्ट बनाना, जैसा मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि IoT का मेन काम किसी ट्रेडिशनल डिवाइस को एडवांस करके सेल्फ वर्क करना होता है या वो इंटेलिजेंटली वर्क करने लग जाए, तो उस इंटेलिजेंस को बढ़ाने के लिए आप लोग मेनली Arduino का यूज कर सकते हैं, जहाँ पे भी कोड बेस्ड कंट्रोल की ज़रूरत हो। इसके अलावा इसका कोई ऑटोमेशन सिस्टम आपको अगर बनाना है उसमें Arduino का यूज होता है। और अगर आप AVR programming सीख रहे हैं तो भी आप Arduino का यूज कर सकते हैं। और एंट्री लेवल सर्किट डिजाइनिंग अगर आप सीख रहे हैं तो भी Arduino का यूज कर सकते हैं। So basic electronic need to start for Arduino project. इसमें मैं आपको बता दूं कि क्या-क्या बेसिक इलेक्ट्रॉनिक आपको चाहिए होती है, इसके बारे में आपको एक ओवरव्यू देना चाह रहा हूं। सो ये हम लोगों की बेसिक इलेक्ट्रॉनिक नीड है। सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक ब्रेडबोर्ड, एक jumper wires, LED light, resistors, Uno या कोई भी Arduino जो आपके पास हो। इसके अलावा ऊनो केबल जिसके थ्रू आप उसकी, उसको प्रोग्राम कर पाएँ, nine volt battery and battery connector. इन सभी इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में बहुत अच्छे से मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। सो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया। और अगर आपने अभी तक इनरोल नहीं किया है तो प्लीज़ इनरोल कर लीजिए, मैं फिर से कह रहा हूँ। और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलें। अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब करा है, आप पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, क्योंकि बहुत सारे Arduino प्रोजेक्ट्स आपको एक जगह पे यहीं देखने को मिलेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।